हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग आज CAUCHY Theorem पढ़ेंगे एंड CAUCHY INTEGRAL FORMULA पढ़ेंगे और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखेंगे। लास्ट के वीडियो में हमने बताया था आपको एनालिटिक फंक्शन के बारे में एंड डिफरेंशिएबिलिटी के बारे में। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो जाके एक बार चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं CAUCHY Theorem से, ठीक है। CAUCHY Theorem ये कहता है कि अगर एफ कोई एनालिटिक फंक्शन है inside and onto a closed contour, then the integral value of f of z over the closed contour is zero. Okay, तो एफ ऑफ जेड कैसा होना चाहिए? एनालिटिक होना चाहिए, इनसाइड एंड ऑन टू, मतलब उसके ऊपर भी एंड अंदर भी, है ना। पूरे uh, जो भी हम कर्व ले रहे हैं, क्लोज कंटूर ले रहे हैं, उसके अंदर भी एनालिटिक होना चाहिए और उसके ऊपर भी एनालिटिक होना चाहिए। तो हमारा क्या होगा, इंटीग्रल वैल्यू क्या आएगा, जीरो होगा। तो हम लोग जानते हैं जो हमारा साइन जेड फंक्शन होता है वो क्या होता है, पूरे सी में एनालिटिक होता है ना, पूरे सी में ही हमारा साइन जेड फंक्शन या e to the power z function या आप बोल सकते हैं इस तरीके से जेड डी जेड कर ले लें ओवर क्लोज कंटूर, है ना, तब भी हमारे क्या आएगा, जीरो आएगा। तो यही CAUCHY Theorem कहता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग CAUCHY INTEGRAL FORMULA में, ठीक है। CAUCHY INTEGRAL FORMULA ये कहता है कि if f is analytic function within and on a closed contour, ठीक है, within and on a closed, यहाँ पे कंटूर छूट गया है, यहाँ पे कंटूर लिख लीजिएगा, ठीक है, contour, and if f if a is any point within C, है ना, ए क्या है, कोई सी का अंदर का पॉइंट है, मतलब कंटूर जो भी हम ले रहे हैं उसके अंदर का कोई ए पॉइंट है ना, कहीं भी हो सकता है। तो इस केस में हमारा जो उस पॉइंट पे जब हमारा फंक्शन की वैल्यू जो होगा वो इस इंटीग्रल वैल्यू के बराबर होगा, one by two pi I integral over C f z by z minus a d z, ठीक है। अब अगर उसके डेरिवेटिव मतलब हायर ऑर्डर डेरिवेटिव पे अगर निकाले, एफ डैश ए निकालना चाहें तो वो जस्ट खाली यहाँ पे क्या रहेगा, फॉर्मूला कैसे दिखेगा, जेड माइनस ए का स्क्वायर और यहाँ पे वन फैक्टोरियल, इसको जस्ट सजाने के लिए हमने वन फैक्टोरियल के फॉर्म में लिख दिया। इसी तरह से अगर एनथ डेरिवेटिव निकालना है उस पॉइंट पे तो हम इस इंटीग्रल का वैल्यू निकालेंगे, n factorial upon two pi I integral over C f z by z minus a to the power n plus one d z, okay, ठीक है। अब ये जो ए है अगर इस कंटूर के अंदर है तभी हम इंटीग्रल वैल्यू निकालेंगे और सॉल्व करेंगे, लेकिन अगर ये जो ए है कंटूर के अगर बाहर लाई करता है, ठीक है, तो हमारा इंटीग्रल का जो वैल्यू आएगा over contour, over this contour, वो क्या आएगा, हमेशा जीरो आएगा, है ना, याद रखना वाले पॉइंट है। अब ये कैसा, एक ऐसा पॉइंट, ये पॉइंट हम निकालेंगे कैसे, आ, इस, ये होता है क्या है, जो हमारा सिंगुलैरिटी जो होगी, है ना, जहाँ पे फंक्शन एनालिटिक नहीं होगा उस पॉइंट पे हम लोग आ, क्या करेंगे, उस ए को निकालेंगे, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन में देखिएगा, अब ये जो हमारा z square by two z plus three है, तो टू जेड प्लस थ्री हम चेक करेंगे। सबसे पहले बात डिनोमिनेटर में चेक करेंगे कि पोल कहाँ बन रहा है ना, पोल भी एक आइसोलेटेड सिंगुलैरिटी होती है, ठीक है। इसके बारे में सिंगुलैरिटी का जब हम वीडियो बनाएंगे तो उसमें हम बता देंगे कि किस कितने टाइप के सिंगुलैरिटीज़ होते हैं और उससे रिलेटेड बाकी बातें भी बता देंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम निकालेंगे कि ये जो पॉइंट है जहाँ पे फंक्शन अगर प्रॉब्लम है तो कहाँ पे प्रॉब्लम है, अगर प्रॉब्लम नहीं होता तो ये पूरा का पूरा क्या होता, एनालिटिक फंक्शन होता, तो हम एनालिटिक फंक्शन देख करके ही हम बता देते कि इसका जो इंटीग्रल वैल्यू होगा वो क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है ना। अगर पूरा अगर एनालिटिक फंक्शन हो जाता है तो CAUCHY Theorem लगा देते हैं, analytic over the close contour is zero. लेकिन अगर एनालिटिक फंक्शन ना हुआ तो एनालिटिक फंक्शन नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं फंक्शन को प्रॉब्लम होगा, प्रॉब्लम होगा मतलब सिंगुलैरिटी एग्जिस्ट करेगी इसकी, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम, जो हमारा डिनोमिनेटर रहेगा, ठीक है, उसको हम जीरो से इक्वेट कर देंगे। तो टू जेड प्लस थ्री को जब हम जीरो से इक्वेट करेंगे तो जेड बराबर माइनस थ्री बाई टू हो जाएगा। और जो हमारा कंटूर दिया वो, वो कंटूर यहाँ पे बनाया गया है, ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है। कई, कोई, कई कई बार ऐसा भी होगा यहाँ पे आपको डिफाइन भी कर दिया जाएगा, कई कई बार होता है कि कंटूर इस तरीके से ड्रॉ करके भी दे दिया जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो थ्री बाई टू है वो कहीं यहाँ पे इधर बाहर लाई करेगा, यहाँ पे थ्री बाई टू, तो इस कंटूर के अंदर में तो हमारा सिंगुलैरिटी लाई नहीं किया, यानी कि CAUCHY INTEGRAL FORMULA से हमारा क्या हो जाएगा, इस इंटीग्रेशन का वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन कितना हो जाएगा, जीरो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें भी हमें उसी तरीके से ये, ये जो क्वेश्चंस लिए हमने सो सारे Gate के क्वेश्चंस हैं और इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात, ये जो कंटूर है हमारा सर्कल है, mod z equals to two, two radius का एक सर्कल है और z plus one to the power four दिया हुआ है ना, जेड प्लस वन का पावर फोर दिया है। तो इस, इस फंक्शन का प्रॉब्लम कहाँ पे है, माइनस वन पे, तो माइनस वन यहाँ पे जो कि कंटूर के अंदर लाई कर रहा है, ठीक है। अब हम इसको CAUCHY INTEGRAL FORMULA के फॉर्म में सेट कर सकते हैं, ठीक है। आ, जैसे हमारे CAUCHY INTEGRAL FORMULA, अब यहाँ पे देखिए पावर में फोर है, ठीक। तो आप CAUCHY INTEGRAL FORMULA में देखिए एन की वैल्यू यहाँ पे, यहाँ पे एन की जगह यहाँ पे थ्री बैठाइएगा तो थ्री प्लस वन पावर में फोर आ जाएगा, तो यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा, यहाँ पे थ्री हो जाएगा ना, एफ थ्री है। तो यहाँ पे वही लिखे हैं, यहाँ पे F triple derivative of z naught upon three factorial into two pi है ना। एन की वैल्यू क्या हो गई यहाँ से, ये जो CAUCHY INTEGRAL FORMULA था यहाँ से एन की वैल्यू क्या निकल जाएगी, थ्री निकल जाएगी। एन तो यहाँ पे भी three factorial upon two pi, इसको हम इधर लेके आएंगे और इस इंटीग्रल की वैल्यू निकालना था तो यहाँ से हम फंक्शन की वैल्यू पुट करके निकाल लेंगे। तो वही काम हम यहाँ पे किए हैं, F triple dash at z naught by three factorial into two pi I. तो यहाँ से आपका जो जेड नॉट पॉइंट है वो कितना मिल जाएगा, जहाँ पे हमारा फंक्शन जीरो बन रहा है, जीरो कहाँ पे बन रहा है, माइनस वन पे। तो हमारा जो जेड नॉट पॉइंट होगा इस पॉइंट, इस पॉइंट को इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन, ठीक है ना। और यहाँ पे एफ ऑफ जेड ढूंढना है तो हम लोग जानते हैं जो हमारा INTEGRAL FORMULA होता है ये ऊपर में एफ ऑफ जेड होता है, नीचे में z z minus a to the power n plus one होता है। तो ऊपर वाला जो भी फंक्शन था वो हमारा क्या बना था, एफ ऑफ जेड। और इस क्वेश्चन में आप देख सकते हैं ऊपर में कौन सा फंक्शन है, ई टू द पावर जेड। तो एफ ऑफ जेड कितना हो गया, e to the power two z. तो इसका अगर ट्रिपल डेरिवेटिव निकालेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, इसका एक बार डेरिवेटिव निकालिएगा, पहले एक बार निकाल लेते हैं, ठीक है। एफ ऑफ जेड आपका हो गया e to the power two z, f dash z हो जाएगा आपका two into e to the power two z. फिर एक बार और निकालिएगा तो टू इंटू टू फोर हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, e to the power two z. फिर यहाँ से आप ट्रिपल डैश निकालिएगा तो एट हो जाएगा, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है at eight e to the power two z upon three factorial का सिक्स हो गया। और इस जेड पॉइंट जो है हमारा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जेड नॉट क्या हो जाएगा, माइनस का वन, है ना, जो भी हम निकाले। तो वही चीज़ यहाँ पे जेड नॉट की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस वन, तो ऊपर में माइनस वन पुट किए तो हमारा आंसर हो गया eight pi iota by three into e to the power minus का टू। ओके, तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, है ना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपको यहाँ पे फिर से दिया हुआ है value of the integral, contour दिया हुआ है mod z equals to three. अब हमारा थ्री रेडियस का सर्कल है। अब इसमें ये z minus four into z into two दिया हुआ है। अब देख रहे हैं जेड इक्वल्स टू फोर पे तो हमारा सर्कल जो भी हमारा कंटूर है उसके बाहर हमारा फोर अगर नीचे अगर जीरो करे z minus four equal to zero हो सकता है या z minus two equals to zero, तो जेड बराबर यहाँ से फोर निकलेगा point and z equals to two निकलेगा, ठीक है। तो फोर पे और टू पे चेक करना है तो फोर पे तो निकालना ही नहीं क्योंकि फोर का तो इंटीग्रेशन इंटीग्रल वैल्यू क्या हो जाएगा जीरो। क्यों? क्योंकि फोर जो हमारा सिंगुलैरिटी है वो लाई कर रहा है आउटसाइड द कंटूर, यहाँ पे फोर लाई कर रहा है तो हमारा इंटीग्रल वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो सिर्फ निकालना कहाँ पे है, टू पे। तो हमने क्या किया, एफ ऑफ जेड बनाया ऊपर वाले को, नीचे में जेड माइनस टू है, यहाँ से हो गया एफ ऑफ जेड हो गया, यहाँ पे जेड माइनस टू है तो हम इसको लिख सकते हैं ना एन फैक्टोरियल मतलब वन, इस तरीके से two pi i by one factorial या वन लिख दीजिए सीधा सीधी, एन फैक्टोरियल ना लिख के, है ना। और इंटू में आपका हो जाएगा कितना, F A, F at A, A कौन सा पॉइंट हो गया जो अंदर लाई कर रहा है कंटूर के, तो एफ ऑफ टू निकालना होगा, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है। यहाँ पे टू पाई आई हो गया, एफ ऑफ टू निकालना था वो वैल्यू बैठा दिए हम यहाँ पे, ठीक है। ये हमारा फंक्शन बन गया, यहाँ से देख सकते हैं एफ ऑफ जेड बराबर बन गया आपका sine pi z square plus cos pi z square upon में हो गया जेड माइनस फोर। और जेड, जेड नॉट मतलब ए नॉट की जगह हम क्या लिखे, एफ टू लिखेंगे तो यहाँ पे जेड के जगह टू, यहाँ पे भी टू और यहाँ पे भी टू हो जाएगा। तो वही बात यहाँ पे लिखा गया है sine four pi cos four pi by minus two into two pi i. अब साइन फोर पाई जीरो होता है, कॉस फोर पाई वन होता है, है ना, नीचे टू तो बचा, minus one by two into two pi cut गया तो माइनस का पाई आयोटा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब यहाँ पे देखिएगा जेड इक्वल्स टू फोर दिया हुआ है, फोर्थ रेडियस का सर्कल दिया हुआ है आपके पास, और z to the power four minus one दिया हुआ है, ठीक है। अब जब आप इसको एक्सप्रेस कीजिएगा तो पहले z square minus one और जेड स्क्वायर प्लस वन में हो जाएगा, फिर आप जिस इसको एक्सप्रेस कीजिएगा z minus one z plus one, इस तरीके से आपका यहाँ पे देख सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको चार पॉइंट्स मिलेंगे और चारों पॉइंट्स इसके अंदर लाई करेंगे क्योंकि फोर्थ रेडियस का सर्कल है तो, है ना, ये सारे इस पॉइंट्स पे हमको निकालने हैं इंटीग्रल का वैल्यू। तो अलग अलग सबको हम क्या करेंगे कि फंक्शन को पहले वन पे निकाल लें तो वन वाला नीचे रख दिया, बाकी तीनों को ऊपर कर दिए, है ना, एफ ऑफ जेड बना लिए। फिर उसी तरीके से ये चार अलग अलग करना है, ठीक है, जो CAUCHY INTEGRAL FORMULA में सेट करना है। और उसके बाद हम लोग वन, इस, इस फंक्शन की वैल्यू पे, जैसे यहाँ पे वन लिया तो इस पे सारे में वन बैठा देना है, इसमें माइनस वन बैठा देना है, इसमें, इसमें आयोटा है तो प्लस आयोटा है तो माइनस आयोटा इसमें बैठा देना है, और माइनस आयोटा तो यहाँ पे प्लस आयोटा बैठा देना है, ठीक है। और इस तरीके से आप जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये हमारा वैल्यू क्या दे देगा, जीरो दे देगा, ठीक है। एक रिजल्ट भी है, ये रिजल्ट याद रखिएगा कि degree of Q Z equals to degree of Q Z जो है ग्रेटर देन इक्वल टू हो जाएगा अगर two plus degree of P Z है ना, तो हमारा क्या हो जाता है, जो इंटीग्रल का वैल्यू आता है वो जीरो आता है। खैर उसके बारे में बाद में बात कर लेंगे हम, शॉर्ट ट्रिक है बोला है ना। अगर आपको कोई डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा, हम बाद में डिस्कस कर लेंगे उसके बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। इसमें cos z by z square दिया हुआ है और हम लोग जेड क्या बोला है कि कोई पॉजिटिव नंबर है ग्रेटर देन जीरो है ना, जी ग्रेटर देन जीरो तो मतलब छोटा सा भी जो होगा सर्कल, और जेड इक्वल्स टू जीरो क्या है, इसके अंदर वाला पॉइंट लाई कर रहा है एकदम, है ना। तो ये जो पॉइंट लाई कर रहा है तो इस पर हमको इंटीग्रल का वैल्यू निकालना है। अब चलिए देखते हैं इसके लिए हम क्या CAUCHY INTEGRAL FORMULA सेट कर पाएंगे कि नहीं। तो हमारा हो गया f of z upon z minus zero का स्क्वायर इंटीग्रल हो गया, तो यहाँ से हो जाएगा कितना, two pi i by one factorial into f dash का ए हो जाएगा, है ना। तो ए यहाँ पे क्या है, जेड स्क्वायर को जब जीरो करेंगे तो जेड बराबर क्या आ जाएगा, जीरो। तो ए पॉइंट जो हमारा मिला वो क्या मिला, जीरो। तो वही बात यहाँ पे हम पुट करेंगे, एक बार डिफ्रेंशिएट करना है हमको जेड जीरो पे, तो साइन जीरो जीरो हो गया इंटू टू पाई जो भी है सब मिला के ये जीरो हो जाएगा। ओके, अब ये एक नए टाइप का प्रॉब्लम है। यहाँ से आप जो एक्सपोनेंशियल फिर इसके पावर मतलब e to the power e to the power i theta minus i theta दिया हुआ है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है तो सबसे पहले हमने क्या किया कि z equals to e to the power i theta put, मतलब e to the power i theta जो था उसको हम जेड पुट कर दिए। तो यहाँ से डी जेड बराबर आ गया आपका कितना, जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे दोनों तरफ डी जेड बराबर i e to the power e to the power i theta d theta हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से आपका डी थीटा बराबर लिख सकते हैं d z by I z, क्योंकि e to the power i theta को फिर से जेड पुट कर दीजिएगा तो यहाँ से I Z आ जाएगा। अब यहाँ से जो हमारा था कि e to the power z हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, और ई टू द पावर ये हो गया आपका e to the power e to the power i theta into में लिख सकते हैं e to the power minus i theta, और जेड बराबर अगर e to the power i theta है तो z, z one by z बराबर हो जाएगा e to the power minus i theta. तो यही यहाँ पे वर्क कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, वन बाई जेड कर दिए, यहाँ पे डी जेड के, डी थीटा के जगह d z by I z लिख दिए, ठीक है। और यहाँ से आई कॉमन ले लिए, यहाँ पे e to the power z by z square हो गया, फिर से जेड बराबर जीरो क्योंकि वन यूनिट रेडियस का सर्कल है तो जीरो तो अंदर लाई कर गया, है ना। तो यहाँ से जब हमारा CAUCHY INTEGRAL FORMULA लगाएंगे तो इसको इस फॉर्म में सेट करके जेड की वैल्यू जीरो पुट करके हम वैल्यू लाएंगे, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रखते हैं, आप खुद से ट्राई कीजिएगा, अगर ना बने तो आप कमेंट कर सकते हैं। होप आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। आ, कोई दिक्कत हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर जाइए। और आ, कोई आ, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, किसी भी तरह का आ, ये आए तो हमें आप ज़रूर बता सकते हैं। Thank you for watching.